Hello everyone, good morning to all, and it is Monday, the very first day of the week. So let's get started. शुरू करते हैं न्यूज़पेपर आज का। तो आज हमने न्यूज़ नहीं लिया है, सिर्फ हमारा क्या है एडिटोरियल लिया है, संपादकीय लिया हुआ है। तो इसमें जो आज हम डिस्कर डिस्कस करने वाले हैं वो हमारा काफ़ी इंपॉर्टेंट टॉपिक है, दैट इज़ आवर पार्लियामेंट. जो करंट गवर्नमेंट क्या कर रही है कि <clears throat> नया पार्लियामेंट बनाने की तैयारी कर रही है, तो उसी का फाउंडेशन रखा गया है। और साथ ही में केस कहाँ चला गया है, सुप्रीम कोर्ट में, इसी के बनने को लेकर के। तो चलिए शुरू करते हैं, देखते हैं कि क्या हमको मिलेगा आज देखने को। तो जो हेडलाइन आपको दिख रही है that is the bid to make face of the capital, है ना। द बिड का कई सारे मतलब होते हैं। बिड का मतलब बोली लगाना भी होता है और बिड का मतलब एक तरह से अलाउ करना भी होता है। तो यहाँ पर अलाउ करने से है, है ना, द बिड, और एक तरह के, एक तरह से क्या होता है, एक मीन्स इंथुजियाज्म भी होता है। तो the bid to remake the face of capital, जो कैपिटल हमारी है, राजधानी है, उसका फेस यानी कि चेहरा, है ना, फिर से बनाने की जो बिड है, है ना, उसकी ये बात कर रहे हैं। रीमेक यानी फिर से बनाना, और चेहरा का मतलब क्या है कि कैपिटल, कैपिटल मीन्स वहाँ पर संसद रहती है और संसद ही मेन होता है जहाँ पर सारी कार्रवाई होती है, तो उसी से लेकर के है, है ना। नाउ देखते हैं कि सब जो सब हेडलाइन है उसमें क्या लिखा हुआ है। तो सब हेडलाइन में जो लिखा है वो ये है कि the government has set in motion a plan, है ना। पहली चीज़ तो देखो, द गवर्नमेंट हैज़ सेट, है ना, गवर्नमेंट ने क्या एकदम सेट हो चुकी, तैयार है, है ना, एकदम किसमें, इन मोशन, गति में है, टू प्लान, प्लान करने के लिए, योजना बनाने के लिए, टू रीडेवलप, है ना, पुनः विकास करने के लिए, किसका, द एडमिनिस्ट्रेटिव सेंटर, जो प्रशासकीय केंद्र है वो, which can cost thousands of crores, जो कि साबित हो सकता है, जिस कितनी कॉस्ट देनी पड़ सकती है, थाउजेंड्स ऑफ करोड़्स रुपए देना पड़ सकता है। सिंपल वर्ड्स में अगर बोलें तो गवर्नमेंट एकदम फिक्स हो गई है, तैयार हो गई है कि वो रीडेवलपमेंट करेगी किसका, जो प्रशासनिक केंद्र है यानी कि जो हमारा संसद है उसकी ये बात करें दिल्ली में है, है ना। ना अब वन बाय वन करके डिस्कस करते हैं कि क्या है। तो ये जो आज का है काफ़ी इसमें चीज़ें आपको जानने को भी मिलेंगी, है ना। लिख जैसे लिखा हुआ कि ऑन दिसंबर टेन, दिसंबर टेन को क्या हुआ, a little over a year after the government announced its ambitious plan to redevelop 3 kilometer long historical stretch from the Rashtrapati Bhavan to India Gate known as Central Vista, Prime Minister Narendra Modi kicked off the first part of the project by laying the foundation stone for the new parliament building, है ना। तो ये इन्होंने इतना बोला है। अब जरा देखते हैं कि क्या है मेन हमारा। तो बेसिक अगर बात करें तो इन्होंने बोला है कि दिसंबर 10 को क्या हुआ, जो 10 दिसंबर हमारा बीत गया वो क्या है, अ लिटिल ओवर अ ईयर, है ना, एक साल से थोड़ा सा ज़्यादा हुआ समय। आफ्टर जब क्या हुआ था, किस किसके बाद थोड़ा सा समय ज़्यादा हुआ, गवर्नमेंट ने जब अनाउंस किया था क्या, उसका जो महत्वाकांक्षा वाला, महत्वाकांक्षी काफ़ी एम्बिशियस जो उसका प्लान था, है ना, प्लान कि वो फिर से रीडेवलप करेगा, फिर से विकास, पुनः विकास करेगा किसका, 3 किलोमीटर का लंबा जो हिस्टोरिकल ऐतिहासिक स्ट्रेच का मतलब विस्तार, है ना, फ्रॉम the Rashtrapati Bhavan, Rashtrapati Bhavan से कहाँ तक, to India Gate, India Gate तक, है ना, known as the Central Vista, जिसको सेंट्रल विस्टा के नाम से जानते हैं, है ना। प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी, अब उसी के बारे में देखो कॉमा लगा करके क्या बता रहे हैं, है ना, कि prime prime minister Narendra Modi kicked off the first part of the project, है ना। नरेंद्र मोदी ने क्या किया, किक ऑफ किया है, शुरू किया। किक ऑफ का मतलब शुरू करना, है ना, क्या, first part of the project by, कैसे शुरू किया, बाय लेइंग, लेइंग का मतलब ले फाउंडेशन होता है, तो ले फाउंडेशन स्टोन का मतलब क्या होता है, आधारशिला रखना। तो laying the foundation stone for the new parliament building, नई जो पार्लियामेंट बिल्डिंग है उसका क्या आधारशिला रख करके, है ना। तो ये हम हमको पहले पैरा में देखने को मिला कि लेइंग द, हाँ, मैं फिर से बता देता हूँ इसको, Modi kicked off the first, Narendra Modi kicked off the first part of the project by laying the foundation stone for the new parliament building, है ना। नेक्स्ट देखिए, while the Bhoomi Pujan performed by Narendra mister Modi, है ना, जो मोदी जी ने क्या जो भूमि पूजन किया था, परफॉर्म किया था, है ना, तो उसमें क्या हुआ देखते हैं, मार्क्ड, क्या उसने मार्क्ड का मतलब क्या होता है, चिन्हित करना, क्या चिन्हित करना, द बिगिनिंग, शुरुआत, किसकी शुरुआत, द प्रोजेक्ट की। जो नरेंद्र मोदी ने, मोदी जी ने क्या किया, जो वहाँ पर भूमि पूजन किया, वो शुरुआत दिखा रहा है, चिन्हित कर रहा है कि चीज़ें स्टार्ट हो चुकी हैं। कंस्ट्रक्शन will, ठीक है, only start after the Supreme Court disposes all challenges to the project that are pending before it, है ना। तो इसमें क्या बता रहा है कि कंस्ट्रक्शन will only start, है ना, कंस्ट्रक्शन क्या होगा, केवल तभी शुरू होगा जब क्या होगा, सुप्रीम कोर्ट डिस्पोज करेगा। डिस्पोज का मतलब यहाँ हटाने से है, ऑफ ऑल चैलेंजेस, वो सारे की सारी चुनौतियाँ हैं ना, टू द प्रोजेक्ट, प्रोजेक्ट के ऊपर that are pending before it, है ना, जो उसके सामने पड़ी हुई हैं, जो जो उसके सामने जो प्रोजेक्ट है ना, प्रोजेक्ट की जो चुनौतियाँ उसके सामने हैं, अगर वो उसको सुलझा लेगी तभी शुरू हो जाएगा क्या, कंस्ट्रक्शन, और अभी भूमि पूजन हो चुका है, है ना। नेक्स्ट देखते हैं, तो जो नेक्स्ट हमारा क्या है, ever since housing and urban affairs minister Hardeep Puri announce the project in September 2009, uh, September 2009 है ना, 19। तो 2019 में जब, अ, हमारे कौन है, urban housing and urban affairs जो मिनिस्टर हैं, उन्होंने क्या जब शुरू अनाउंस किया था 2019 में, है ना, तभी से क्या हो रहा है, एक्टिविस्ट क्या हो रहे हैं, जो, अ, कृषि क्रियाशील रहते हैं, जो एक्टिविस्ट जो काम वगैरह करते रहते हैं, इन्वायरमेंटलिस्ट जो इन्वायरमेंटलिस्ट हैं, जो, अ, पर्यावरणविद हैं वो, और आर्किटेक्ट जो बनाते हैं बिल्डिंग्स को, and opposition leaders have question, है ना, कि जो अपोजिशन के लीडर हैं, जो विपक्ष के लीडर हैं, उन्होंने पूछा है क्या, है ना, the need, ज़रूरत किसकी, the project की, the processes for obtaining approvals, है ना, जो प्रोसेसेस है, प्रक्रिया है, ऑब्टेनिंग प्राप्त करना क्या, अप्रूवल्स, है ना, कि उसको पास कर दिया जाए, किसके लिए, फॉर it, इसके लिए, and the cost involved, and, and the cost involved, जो इसमें पैसा, अ, पै-, शामिल है उसको लेकर के, और इसको अप्रूव कर दिया गया उसको लेकर के काफ़ी ज़्यादा चर्चा में रहा, है ना। The Supreme Court on December, Supreme Court अब देखते हैं दिसंबर है या कुछ और है, देखते हैं। सुप्रीम कोर्ट ने क्या बोला, ऑन दिसंबर सेवन, सेवन दिसंबर को क्या अलाउड, उसने आज्ञा दी किस बात की, allowed the government to go ahead with the foundation stone ceremony, है ना, कि गवर्नमेंट ने क्या कर दिया, अलाउ कर दिया कि वो फाउंडेशन स्टोन सेरेमनी के लिए जा सकता है, बट लेकिन कब, after, uh, only after the centre gave an affidavit, है ना, और ये तब जब सेंटर ने क्या दिया, एक एफिडेविट किया, एफिडेविट दिया सेइंग, और ये कह के देयर वुड बी नो, है ना, कंस्ट्रक्शन, यहाँ पर कोई कंस्ट्रक्शन नहीं होगा, डिमोलिशन यानी कि वहाँ पर कुछ चीज़ गिराई नहीं जाएगी, एंड कटिंग ऑफ ट्रीज, है ना, कि पेड़ों को काटा भी नहीं जाएगा, till the till the court gives its rulings in the cases, जब तक कि सर, जो सरकार को केंद्र नहीं देता है कोई भी अपने निर्णयों की जानकारी, तब तक निर्णय नहीं देता, तब तक सरकार कुछ नहीं करेगी, ऐसा उसने किसने, ऐसा जो सुप्रीम कोर्ट ने बोला है ना। The plan as drafted by Ahmedabad based H C P, है ना, design planning and management involves constructing a triangular shaped parliament building adjacent to the existing one, है ना, that was built in 2020 by the British, है ना। अब देखो बता रहे हैं कि जो ड्राफ्ट बनाया गया है, ड्राफ्ट किया गया, बनाया जाता है, है ना, तो अहमदाबाद बेस्ड, अहमदाबाद से जुड़ी हुई जो एक H C P design company है उसने किया है, प्लान भी, प्लान एंड मैनेजमेंट उसने देखा है, और उसमें क्या क्या शामिल है, कंस्ट्रक्शन, और कंस्ट्रक्शन में कैसा रहेगा, ट्रायंगुलर रहेगा, ट्रायंगुलर यानी कि त्रिभुजाकार रहेगा, और एक किसके बगल में है, एडजेसेंट का मतलब बगल में किसके, एग्जिस्टिंग वन, एग्जिस्टिंग वन का मतलब जो अभी का वर्तमान का जो हमारा पार्लियामेंट है उसी के जुड़ा हुआ है, है ना। That was built in 1920, है ना, जो कि 1920 में बनवाया गया था। तो एग्ज़ाम वगैरह में पूछ सकता है कि भाई जो हमारी नई बिल्डिंग बन रही है किसकी, पार्लियामेंट की, वो कैसी है, है ना, कैसी रहेगी। तो ट्रायंगुलर शेप में वो रहेगी, है ना। और जो बता रहे हैं कि 1920 में जो पुराना वाली हम पुरानी वाली बिल्डिंग जिसमें हम रह रहे हैं उसके बारे में बताएँगे, 1920 में जो बनी थी। डिमोलिशिंग जो उन्नीस सौ demolishing the post independence office buildings, है ना, कि डिमोलिशिंग का मतलब क्या, गिरा देना, पोस्ट का मतलब बाद में होता है और प्री का मतलब पहले होता है। तो पोस्ट इंडिपेंडेंस मतलब स्वतंत्रता के बाद जो बिल्डिंग्स बनाई गई थी along central vista, central vista के साथ में लगे हुए एंड रिप्लेसिंग देम, उनको हटा देना with ten modern multi storey, storey का मतलब यहाँ पर S T O R E storey, और दूसरे ये वाले स्टोरी से इसको कंफ्यूज कराया जाता है, है ना, होमोफोन्स में। तो ध्यान रखिएगा जो स्टोरी एक कहानी है, लेकिन यहाँ वाली जो स्टोरी है इसका मतलब क्या होता है, मंजिल, तो जो मंजिला इमारत होती है उसको बोलते हैं। तो उन्होंने क्या बोला कि जो पुरानी वाली बिल्डिंग्स हैं, जो ऑफिसेस बनाए गए थे स्वतंत्रता के बाद, उनको हटा दिया जाएगा और उनकी जगह पर जो दस मल्टी स्टोरी बिल्डिंग बनाई जाएगी, है ना। ऑफिस कॉम्प्लेक्सेस बनाए जाएँगे टू ऑल मिनिस्टर्स, सारे मिनिस्टर्स के लिए, एंड री रिवैम्पिंग, है ना, रिवैम्पिंग का मतलब पुनः किसी चीज़ का निर्माण किया जाता है, उसको सुधारा जाता है, तब ये इस्तेमाल किया। Revamping the civic infrastructure, civic infrastructure को एंड फैसिलिटीज़, फैसिलिटीज़ को for the Republic Day parade on Rajpath, और रिपब्लिक डे के लिए, और जब होती रिपब्लिक डे के के उपलक्ष्य में राजपथ पर जो परेड होती है उन सबको चीज़ों को ध्यान में रख के ये सब किया जा रहा है, है ना। अब आपको आगे बताएँगे कि उसमें कितना क्या क्या रहा। Now the need for the project, है ना, जो करे ज़रूरत है ना, जो फॉर द प्रोजेक्ट, प्रोजेक्ट के लिए है, according to the government, government के, गवर्नमेंट ने क्या बोला है कि इसकी हमें ज़रूरत क्यों है, वो उसके पीछे क्या कारण दे रही है, क्या उस arguments in court and Puri's public statement in the past year, ये कहना चाह रहे हैं कि जो मिनिस्टर है ना, वो उन्होंने क्या, जो हाउसिंग एंड अर्बन अफेयर्स के मिनिस्टर, उनके जो स्टेटमेंट और जो कोर्ट में आर्गूमेंट दिया गया कि हमको क्यों ज़रूरत है इस समय बिल्डिंग बनाने की, वो आगे बता रहे कौन क्या था, वो ये है कि is that the existing parliament house is almost hundred years old. जो वर्तमान में जो पार्लियामेंट है वो सौ साल से ज़्यादा पुराना हो ही जा रहा है, 1920 में बना था और 2020 हो जाएगा, सौ साल हो जाएगा, है ना, ऑलमोस्ट। स्ट्रक्चरली संरचना संरचनात्मक संरचनात्मक रूप से क्या है वो अनसेफ है, सुरक्षित नहीं है। एंड लैक्स, उसमें कमियाँ किसकी हैं, एडिकेट वर्क स्पेस, काम करने की भर की जगह नहीं पर्याप्त। फॉर मॉडर्न लेजिस्लेचर, वर्तमान में जो कानून व्यवस्था है उसके हिसाब से बहुत कम जगह है। सिमिलरली उसी तरह the new ten office buildings proposed are required, ठीक है, ब्रिंग ऑल सेंट्रल मिनिस्टर्स अच्छा, जो नई वाली जो बिल्डिंग्स बन रही है उसी के बगल में the new, the ten new office buildings proposed are required to bring all central ministers in one place. सारे सेंट्रल मिनिस्टर्स को एक जगह पर लाने के लिए वो बिल्डिंग जो नई जो ऑफिसेज बनाए जा रहे हैं वो इसलिए बनाए गए। मेकिंग बनाना क्या function, functioning of the government more efficient, ये इसलिए किया जा रहा है ताकि जो वर्तमान की गवर्नमेंट है, मतलब वर्तमान की क्या आने वाली गवर्नमेंट है या जो भी सरकारें रहेंगी उसमें सारे मिनिस्टर्स एक साथ रहेंगे तो फंक्शनिंग अच्छे से हो पाएगी, इसलिए ऐसा किया जा रहा है, है ना। नेक्स्ट थे according to the government, government ने ये लॉजिक दिया ये और उसका आर्गुमेंट रहा कि वो क्यों बनाना चाहते हैं, है ना। Now space for more MPs, है ना, किस स्पेस अब क्यों बता रहे हैं कि कैसे ज़रूरत पड़ेगी, जगह रहेगी किसके, मोर एमपीज मतलब मेंबर ऑफ पार्लियामेंट है उनकी संख्या बढ़ जाएगी। अनदर रीज़न टाउटेड, टाउटेड का मतलब यहाँ पर प्रस्तुत करने से है, तो टाउट जो दूसरा कारण बताया गया वो ये बाय the government, government के द्वारा इज वो ये है कि expected increase in number of constituencies after, ठीक है, डिलिमिटेशन। उन्होंने क्या बोला कि दूसरा कारण जो दिया कि एक्सपेक्टेड जो इंक्रीज है, बढ़ोतरी है किसमें, नंबर ऑफ कॉन्स्टिट्यूएंसी जो क्षेत्राधिकार है, है ना, कि किसी भी मेंबर ऑफ पार्लियामेंट जो होता है उसका जो क्षेत्र होता है, कॉन्स्टिट्यूएंसी होती है जहाँ से वो इलेक्शन लड़ता है, तो उन्होंने क्या बोला कि अगर वो बढ़ जाती हैं किसके बाद, डिलिमिटेशन के बाद, परिसीमन, कि अगर फिर से उनकी मापन होता है और फिर से उनको घटाया बढ़ाया जा बढ़ाया जाएगा तो उसके चलते सीटें बढ़ेंगी, तो इसी वजह से और बोला कि इसी वजह से बोल रहे हैं कि और हमको बनाने की ज़रूरत है। अब ये राइटर जो कह रहा है कि which is frozen till first census after twenty twenty six, है ना, कि जो कि रुका हुआ है, ये जो परिसीमन है, डिलिमिटेशन है कॉन्स्टिट्यूएंसीज का, ये ट्वेंटी ट्वेंटी सिक्स तक ही है, है ना। हाँ, ये पहला जो होगा सेंसस वो ट्वेंटी ट्वेंटी सिक्स के बाद ही होगा, यानी कि दो हज़ार छब्बीस के बाद, है ना। तो अब इनके हिसाब से वो बहुत कहाँ है, दूर है, है ना। तो which will be in twenty thirty one, जो कि ट्वेंटी थर्टी वन में होगा, ये कहना चाह रहे हैं। The parliament house now would not be able to accommodate additional MPs the government has maintained, है ना। गवर्नमेंट ने ये भी बोला कि वर्तमान में जो पार्लियामेंट है वो जो बनाया गया रहने के लिए एडिशनल एमपीज़ को अकोमोडेट नहीं कर सकता, वहाँ पर नहीं रह सकते। इस वजह से इसने और भी कारण दिया कि हमको ज़रूरत है, क्योंकि संख्या कम हो रही है ना, सीट का अरेंजमेंट करना पड़ता है कि जब भी एडिशनल दोनों हमारे जो लो हाउस हैं जब एक साथ बैठते हैं तो उनका अरेंजमेंट करना पड़ता है। Apart from more practical reasons given, है ना, इन्होंने क्या बोला कि किसी से अपार्ट फ्रॉम अलग, किसी से अलग कि प्रैक्टिकल रीज़न जो उन्होंने दिया उनसे अलग क्या है कि मिस्टर मोदी स्पीच, मिस्टर मोदी की स्पीच है at the ground breaking ceremony. Ground breaking का मतलब क्या होता है कि इनोवेटिव, इनोवेटिव यहाँ से कहना क्या चाह रहे हैं, इनोवेटिव जो उनकी सेरेमनी थी वो इन्वोक्ड, उसमें बताया गया सिंबॉलिज्म, किसका प्रतीक बताया गया, ऑफ न्यू पार्लियामेंट, एक नए पार्लियामेंट का, as a temple of democracy, है ना, कि किसका डेमो टेम्पल, प्रजातंत्र का मंदिर के रूप में इसको बताया गया। बिल्ट बाय इंडिपेंडेंट, जो बनाया जाएगा किसके द्वारा, बाय इंडिपेंडेंट, है ना, कि इंडिपेंडेंट का स्वतंत्र रूप से, है ना, आत्मनिर्भर इंडिया के द्वारा बनाया जाएगा। तो उन्होंने, राइटर ये कहना चाह रहा है कि उन्होंने जो कारण दिए उनमें एक जिस पे बगैर लॉजिक वाला था कारण, वो ये था कि ये कहना चाह रहे थे कि जो अब नई बिल्डिंग बनेगी ना, वो क्या होगी, वो आत्मनिर्भर भारत के लिए के रूप से बनेगी, वहाँ पर कोई दूसरे की वो बिल्डिंग नहीं, भारत ने खुद बनाई है, है ना। The design of new building will also reflect that with the national emblem crowning the structure, the national bird peacock and the national flower lotus, providing inspiration for all the interiors of the Lok Sabha, है ना, राज्यसभा चैम्बर्स। अब देखो ये क्या कहना चाह रही है, ये कहना चाह रहे हैं कि जो डिज़ाइन रहेगी बिल्डिंग के अंदर वाली, वो रिफ्लेक्ट करेगी, क्या दिखाएगी, द नेशनल एम्बलम जो हमारा राष्ट्रीय चिन्ह है उसको, है ना, और जो क्राउनिंग, एम्बलम क्राउनिंग और क्या स्ट्रक्चर दिखाएगा, है ना, द नेशनल बर्ड हमारी जो है उसको दिखाएगा, पिकॉक है उसको दिखाएगा, और क्या है द नेशनल फ्लावर लोटस उसको दिखाएगा। प्रोवाइडिंग, अभी सब क्या करेंगे, प्रोवाइड करेंगे, उपलब्ध कराएंगे क्या, इंस्पिरेशन, प्रेरणा स्रोत, है ना, किसका, for the interiors of Lok Sabha, जो लोकसभा का अंदर का भाग है उसके लिए, और राज्यसभा के में जो चैम्बर्स हैं उसके लिए रेस्पेक्टिवली। एंड आर्ट्स, तो ये, ये कहना चाह रहे हैं कि जो दो चीज़ें इन्होंने मेंशन की हैं कि एम्बलम, जो पहला जो दिखेगा कि नेशनल एम्बलम जो रहेगा, है ना, crowning structure and, uh, national bird and peacock, national bird peacock, है ना, ये आपके रहेंगे किसमें, लोकसभा में। और जो नेशनल फ्लावर लोटस है, है ना, ये कहाँ रहेगा, राज्यसभा में रहेगा। ये कहना, इसी वजह से इन्होंने क्या बोला कि रेस्पेक्टिवली लगाया हुआ है ना। तो लोकसभा में, लोकसभा और राज्यसभा के दोनों के आर्ट्स को क्या करेंगे, एक दिखाएंगे, रिप्रेजेंट करेंगे। नेक्स्ट देखते हैं, इन रिटर्न स्टेटमेंट, है ना, टू द हिंदू, हिंदू को जो रिटर्न स्टेटमेंट दिया गया, H C P design, H C P design ने जो दिया है, which is headed by Padmashri awardee, जो पद्मश्री अवार्डी हैं बीमल पट, बीमल पटेल है ना, जो इन्होंने बताया, क्या बताया कि the proposed parliament building will be the first propose design building, है ना। इन्होंने क्या बोला, जो प्रस्तावित जो बिल्डिंग है ना, वो पहली ऐसी बिल्डिंग होगी जिसमें क्या होगा कि आपको भी बताएंगे वो क्या है, है ना, उसमें क्या रहेगा, यस वेट, हाँ उसमें रहेगा for the parliament of India. पहली जो इंडिया की बिल्डिंग प्रपोज रहेगी है ना, वो इंडिया के द्वारा की जाएगी। प्रेजेंटली वर्तमान में parliament is accommodated in a building that was built as the council house for the for the Raj, British Raj की कह रहे हैं। मतलब कहने, कहना चाह रहे हैं कि ये जो वर्तमान में जिसमें हमारा पार्लियामेंट है ना, ये बिल्डिंग किसके द्वारा, उनके द्वारा बनाई गई है, तो council house for the Raj, council house का काम करती है कि इसके लिए ब्रिटिश राज के लिए है ना, उसी में बनाया गया था। लेकिन अब देखो थोड़ा सा क्या बता रहे हैं, spread over sixty four thousand five hundred square feet buildup area, मतलब कि चौंसठ हज़ार पाँच सौ स्क्वायर फीट जो बिल्डअप एरिया है, है ना, जो फैला हुआ है कि, कि इतने में ये नया वाला बनेगा। The new building will have a look है ना, Lok Sabha chamber with capacity to seat 1272 है ना। अब लोकसभा में बता रहे हैं कि कितनी सीटें, कितने बैठने लोगों की जगह है कि एक हज़ार दो सौ बहत्तर लोग बैठ सकेंगे, और राज्यसभा में कितने तीन सौ चौरासी लोग बैठ सकेंगे। और क्या है, the central constitutional gallery that will be open to the public offices है ना। ये कहना चाह रहे हैं कि जो, जो सेंट, एक बार मैं फिर से इसको बता दे रहा हूँ क्या है कि the new building will have Lok Sabha chamber with the capacity seat one, one thousand two hundred seventy two and Rajya Sabha chamber with three hundred eighty four seats and the central central जो गैलरी है जहाँ पर सब लोग रहेंगे, सेंट्रल गैलरी चैम्बर जो आपका रहेगा है ना, central constitutional, constitutional gallery that will be open to the public. और सेंट्रल जो गैलरी रहेगी वो किसके लिए, कॉन्स्टिट्यूशनल गैलरी रहेगी वो लोगों के लिए खोली जाएगी। Offices for all M Ps, सारे जो मेंबर ऑफ पार्लियामेंट है उसके लिए सारे office will be built after demolishing, demolishing का मतलब ख़त्म करके, गिरा करके द एग्जिस्टिंग शर्म, श्रम शक्ति भवन उसको हटा करके बनाया जाएगा and connected to parliament via underground pathway, और अंडरग्राउंड पाथवे से उसको कनेक्ट किया जाएगा, है ना, ये बता रहे हैं। The project was awarded the to Tata, Tata को ये प्रोजेक्ट अवार्ड किया गया था फॉर 971 करोड़, है ना, कि मतलब कितने 971 करोड़ में आफ्टर अ टू स्टेप बिड, दो, दो प्रक्रिया, दो चरण की जो हुई थी क्या प्रोसेस हुआ था ऑक्शन में, उसको लेकर के दिस ईयर, अर्लियर this year, इस साल के शुरुआत में। The construction is expected to take 22 months, कितने साल लगभग लगेंगे, बाईस, सॉरी बाईस, दो साल लगेंगे लगभग, दो साल से तो नहीं हो जाएंगे, दो साल में दो महीना कम रहेगा, यानी कि 22 महीने लगेंगे इज शेड्यूल्ड, है ना, जिसको शेड्यूल किया गया है कि इतने दिन में ख़त्म हो जाएगी, बन जाएगी। Finish in, finish in the time for the winter season of the parliament in 2022, है ना, उन्नीस सौ सॉरी दो हज़ार बाईस के विंटर सीजन में ख़त्म हो जाएगी। When India mark 75 years of independence, जब इंडिया क्या करेगी कि पचास, पचहत्तर, सॉरी, पचहत्तर साल पूरे के किसके स्वतंत्रता के तब ये बिल्डिंग का किया जाएगा, है ना। तो मैंने काफ़ी हद तक पढ़ दिया, तो एक लास्ट आपका जो पैरा बचा हुआ है, है ना, उसको आप क्या करिएगा, आप खुद से इसको पढ़िएगा। काफ़ी इजी भी लिखा गया है, लेकिन इसमें काफ़ी ज़्यादा इन्फॉर्मेटिव चीज़ें हैं, तो आपको इसको पढ़ना चाहिए, एटलीस्ट आपको इसके बारे में पता होना चाहिए, है ना, सभी को पता होना चाहिए इसके बारे में, हमारा जो नया बिल्डिंग बन रहा है उसके लिए, है ना। और दूसरा इसमें बहुत सारी जानकारी है जो काफ़ी ज़्यादा एग्जाम में हेल्पफुल रहेगी। So thank you for watching the video, take care, bye bye.